हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे जो कि मैं आपको Class 4th की EVS स्टार्ट कर रखी थी, जिसके मैंने आपको 22 टॉपिक्स तक करवा दिए थे। अगर आपने वीडियोस देखी होंगी तो आपको पता होगा, नहीं देखी तो मैंने अलग से वीडियो की जो पूरी की पूरी प्लेलिस्ट है वो मैंने अलग से बना रखी है चैनल में, आप वहाँ जाकर उन वीडियोज़ को देख सकते हो, जो कि आने वाले आपके EVS के पोर्शन जो कि सीटेट में पूछा जाता है उसको क्रैक करने के लिए आपकी ये बहुत मदद करेगा। ओके, तो उसी सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए आज हम उसके आगे बात करेंगे। तो इस वीडियो का आप एंड तक देखते रहेगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो ये आपकी Class 4th की EVS की विषय सूची यानी ये कंटेंट है, जिसमें हमने कितने चैप्टर कर लिए थे, तो हमने यहाँ पर 22 चैप्टर यानी कि दुनिया मेरे घर में यहाँ तक हमने कर लिया था। आज हम बात करेंगे 23 चैप्टर जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है, पोचमपल्ली। यहाँ से आपके बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं। ओके, तो ये आज हमारा आज का पहला टॉपिक है। चलिए आज का अपना लेक्चर शुरू करते हैं। तो ये है आज का हमारा पहला टॉपिक, पार्ट 23, तेईसवां, जो कि क्या है आपका पोचमपल्ली। अब यहाँ से आपको बहुत इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन देखने को मिला होगा, जो कि पोचमपल्ली कपड़े होते हैं, वहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ओके, तो सबसे पहले ये पता होना चाहिए आखिर ये पोचमपल्ली है क्या। तो चलिए उसके बारे में आप पूरी कहानी दे रखी है, लेकिन हम मेन हाईलाइटेड पॉइंट पढ़ेंगे बस। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर लिख रखा है कि उस उनका गांव तेलंगाना राज्य के पोचमपल्ली कस्बे के पास है। तो ध्यान रखिएगा, पहला पॉइंट, ये जो पोचमपल्ली कपड़े का नाम है वो कपड़े का नाम किस नाम पर पड़ा है, तो तेलंगाना राज्य, हमारा भारत का एक तेलंगाना राज्य है जो कि आंध्र प्रदेश से अलग हुआ था, वहाँ पर एक जिला यानी कि एक कस्बा है पोचमपल्ली, उसके नाम पर ये पड़ा था। जो कि यहाँ के जो लोग हैं यानी कि जो कपड़ा सीलते हैं, जो बुनाई करते हैं, वही उसी के अनुसार इनको क्या कहा गया, जो बुनाई को पोचमपल्ली नाम से पहचाना जाता है। ध्यान रखिएगा, यहाँ पर अधिकतर जो परिवार है वो क्या है, बुनकर है। और ये जो पोचमपल्ली कपड़ा होता है, जो ये बुनकर होते हैं, ये इन्होंने जो तैयार करते हैं कपड़ा, ये पूरे वर्ल्ड में बहुत मशहूर है। ओके, पोचमपल्ली नाम से ही अगर आपसे पूछा जाए कि पोचमपल्ली नाम क्यों पड़ा, तो वहाँ पर जो कस्बा है वो पोचमपल्ली है और वहाँ के लोग ही ये बुनते हैं, इसलिए इस कपड़े का नाम पोचमपल्ली रखा गया, जो कि कहाँ पर है, तेलंगाना में है। आगे एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट अध्यापक के लिए, तो क्या है कि बच्चों का ध्यान इस ओर दिलाएं कि पारंपरिक व्यवसाय अधिकतर घर में ही सीखे जाते हैं। इनमें पोचमपल्ली कारीगर की तरह बहुत सारे हुनर सीखने होते हैं। इसी तरह के अन्य पारंपरिक व्यवसाय जैसे कि कालीन बनाना, खिलौने बनाना, इत्र बनाना इत्यादि पर चर्चा करवाई जा सकती है। बच्चों को भारत के नक्शे में आंध्र प्रदेश ढूंढने के लिए कहें। तो यहाँ पर कहने का तात्पर्य यही है कि जो बच्चा आपका जो शुरू में जो व्यवसाय सीखता है वो अपने परिवार से ही सीख सकता है, क्योंकि हमारी जो पारंपरिक जो कलाएं हैं वो हमारे पूर्वजों ने कभी ना कभी किसी ना किसी तरीके से अपने पूर्वजों यानी कि आने वाली पीढ़ियों को सिखाया, उन्होंने अपनी आने वाली पीढ़ियों से। इसलिए यहाँ पर कहने का तात्पर्य यही है, अगर आप बच्चे के अंदर दिलचस्पी हो तो वो अपना जो व्यवसाय है वो अपने परिवार से ही शुरू कर सकता है। जैसे कि पोचमपल्ली कारीगर हो गए, इत्र बनाने वाले हो गए, कालीन बनाने वाले हो गए, खिलौने बनाने वाले हो गए, ये जो होते हैं वो अधिकतर अपने घर से ही व्यवसाय शुरू करते हैं। ओके, और भारत के नक्शे में जो आंध्र प्रदेश है वो किस तरफ है वो भी आपको पता होना चाहिए, ध्यान रखिएगा इस पॉइंट को। ओके, तो यहाँ पर देखो कुछ इमेज दे रखी है कि पोचमपल्ली साड़ी वगैरह जो कपड़े वगैरह होते हैं वो किस प्रकार से हाथ से बनाए जाते हैं और फिर मशीनों से भी यहाँ पर इस्तेमाल किए जा रहे हैं कुछ। ओके, तो उनकी कुछ इमेज दे रखी है। चलिए आगे चलते हैं। तो आगे यहाँ पर देखो एक पॉइंट लिख रखा है, खतरे में है कि ये कला। क्यों? क्योंकि ये वाले जो पोचमपल्ली जो कारीगर होते हैं वो धीरे धीरे ना अपनी कला को छोड़कर शहरों में जाकर मजदूरी करने जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि जो पोचमपल्ली कारीगर होते हैं उनको एक कपड़ा बनाने में, एक साड़ी बनाने में कई दिनों का समय लग जाता है पूरे परिवार को। लेकिन जब वो बेचते हैं तो उनको सही दाम नहीं मिल पाता, जो कि वहाँ के व्यापारी होते हैं वो उनसे कम दाम में खरीद लेते हैं और वो आगे जाकर महंगे दामों में बेच देते हैं। तो इस वजह से जो वहाँ पर कारीगर है इन कामों को छोड़कर शहरों की ओर रुख कर रहे हैं अपना, किस लिए? मजदूरी करने के लिए। ओके, नेक्स्ट पॉइंट फिर आ गया आपका अध्यापक के लिए। क्या बोल रखा है कि ऐसे परंपरागत व्यवसायों में भी कई औजार और कलाओं का इस्तेमाल होता है। इस बात पर भी जोर डालें कि अक्सर एक चीज़ को बनाने के लिए परिवार के सभी लोग मिलकर काम करते हैं और सभी का काम बटा होता है। जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, यहाँ पर जो आपका ये इमेज देखा तो मैंने आपको अभी ये इमेज दिखाया, एक व्यक्ति देखो यहाँ पर ये मशीन में कुछ कर रहा है या ऊपर देखो यहाँ मशीन में कर रहा है, तो इसे क्या कहते हैं, करघे बोलते हैं। ओके, तो इसलिए पूछा जाता है कि एक पूरे के पूरे जो कला होती है इसके अंदर काफ़ी औजारों का इस्तेमाल किया जाता है और एक चीज़ को बनाने में परिवार के कितने लोग लगे रहते हैं, क्योंकि सब लोगों का काम क्या होता है, अलग-अलग बटा रहता है, क्योंकि ये घर का व्यवसाय है इसलिए अलग-अलग लोगों का अलग-अलग यहाँ पर दायित्व होता है। ओके, चलिए नीचे की ओर चले तो यहाँ पर आपका एक और पॉइंट आ जाता है अध्यापक के लिए। क्या बोल रखा है इन्होंने? बोल रखा है कि पोचमपल्ली की तरह ही भारत के कई इलाकों में कुछ खास चीज़ें बनाई जाती है। इन चीज़ों के नाम उस इलाके के नाम से ही मशहूर हो गए हैं। जैसे कि यहाँ पर कुछ नाम दे रखे हैं, जैसे कि कुल्लू की शॉल होगी, मधुबनी पेंटिंग होगी, आसाम का सिल्क हो गए, या कश-, जो कश्मीर की कढ़ाई होती है वो हो गए। तो ये सारे के सारे कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो उनके आसपास के नाम से ही मशहूर है। जैसे कुल्लू की जो शॉल होती है वो जो याक नहीं होते, वो जो भैंसे की तरह होते हैं, उसके बालों से बनाई जाती है, जो कि बहुत गर्म और बहुत मशहूर होती है। ओके, अगर आप कभी कुल्लू जाओ तो वहाँ से ये शॉल ले सकते हो, जो कि मैं लास्ट से लास्ट टाइम गया था तो मैं लेके आया था, इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ। ओके, तो कुल्लू की शॉल बहुत अच्छी होती है, मशहूर है। मधुबनी पेंटिंग भी बहुत मशहूर है। आसाम की जैसे कि सिल्क होते हैं वो भी बहुत मशहूर है और कश्मीर की कढ़ाई तो वैसे मशहूर ही मशहूर है। तो इस वजह से इन चीज़ों के बारे जो पारस्परिक जो नाम होते हैं इनके इलाके की वजह से ही मशहूर नाम पर रख दिए गए और मशहूर भी ये इसी वजह से हो गई। ओके, जो कि काफ़ी अच्छी कारीगरी होती है। तो ये कुछ व्यवसाय थे आपके जो पारंपरिक रूप से एक दूसरे को हम सिखाते हुए आए हैं हमारी पीढ़ियों में, उसके बारे में हम बच्चों को चर्चा दिलवा सकते हैं और हम अपनी पारंपरिक कलाओं के बारे में जानकारी बच्चों को दे सकते हैं। ओके, तो ये था आज का अपना पहला टॉपिक पोचमपल्ली। यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि मैंने आपको अच्छे तरीके से बताने की कोशिश करी है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक है अपना पार्ट 24 जो कि है दूर देश की बात। अब ये दूर देश की क्या बात है, तो एक परिवार है केरल का रहने वाला, जिसके बच्चे जो अबू धाबी में सेट हो गए थे, वहाँ पर काम करने लग गए थे। तो वो पाँच साल के बाद अपने घर केरला लौटा है, तो उसी की पूरी की पूरी कहानी दे रखी है। ओके, तो यहाँ पर कुछ पॉइंट है अध्यापक के लिए। क्या है पॉइंट? देखो मलयालम, अब यहाँ पर एक क्वेश्चन आ जाता है कि मलयालम कहाँ बोली जाती है, तो ध्यान रखिएगा मलयालम केरल की लैंग्वेज है, भाषा है। तो मलयालम में चिटप्पन, जो चिटप्पन होता है वो चाचा यानी कि पिता के छोटा भाई जो होता है वो चाचा ही होता है, उसको चिटप्पन कहा जाता है। और कुंजमा जिसको कहा जाता है वो क्या होता है, वो पिता की छोटी भाई की जो पत्नी होती है यानी कि जो चाची होती है उसको कुंजमा कहा जाता है। ओके, तो ये पूछा जा सकता है, इसलिए मैंने आपको ये समझाने की कोशिश करी है, चिटप्पन चाचा को और कुंजमा चाची को। ओके, चलिए आगे की ओर चलें तो आगे की ओर कुछ आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके यहाँ से क्वेश्चंस काफ़ी पूछे जा चुके हैं। जैसे कि पहला कि अबू धाबी की कुछ कहानियाँ बता रहे थे वो टैक्सी के अंदर, तो यहाँ पर देखो लिखा हुआ है कि तो वहाँ पेट्रोल पानी से सस्ता है। चिटप्पन ने बताया, मतलब जो चाचा था उसका, उसने बताया अपनी भतीजी को कि वहाँ जो है वो पानी जो है कहीं पर भी नहीं है, ना ही नदी में, ना ही ज़मीन के नीचे, ना ही तालाब, ना ही किसी प्रकार की झील। तो वहाँ पर जो पानी है वो पेट्रोल से महंगा है, यानी कि वहाँ पेट्रोल सस्ता है और पानी महंगा है। अगर पूछा जाए तो ध्यान रखिएगा कहाँ पर, अबू धाबी में। आगे यहाँ पर बोल रखा है जैसे वो टैक्सी से अपने घर की ओर जा रहा था केरल में, तो रास्ते में उसे यहाँ पर देखो लिख रखा है नारियल, केले, पपीते, सुपारी, कलहल, कितनी प्रकार के तरह तरह से चीज़ें आपके वहाँ पर उसको पेड़ें देखने को मिली। तो इसलिए जो केरल होता है उसको क्या कहा जाता है, मसालों का राज्य कहा जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। लेकिन फिर उसने अबू धाबी की बात बोली कि अबू धाबी में तो सिर्फ खजूर के ही पेड़ दिखाई देते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कि अबू धाबी किस लिए मशहूर है, तो वो है अपने डेट्स यानी कि खजूरों के लिए। खजूर की खेती जो होती है वो अबू धाबी में बहुत होती है और बहुत मशहूर है अबू धाबी के खजूर। क्यों? क्योंकि एक वही पेड़ है जो रेगिस्तानी इलाके में क्या होता है, सर्वाइव कर सकता है। ओके, आगे उसका जो चेटप्पा या जो कुछ चाचा था उसने कुछ अपने पर्स से निकाल कर कुछ करेंसीज दिखाई। तो अबू धाबी की करेंसीज को क्या कहा जाता है? तो दिरहम कहा जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जाए तो ध्यान रखिएगा। और वहाँ पर जो भाषा बोली जाती है वो कौन सी भाषा बोली जाती है? अरबी बोली जाती है। क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ध्यान रखिएगा इस बात को। ओके, नेक्स्ट आप नीचे आपके कुछ इमेजेस भी दे रखे हैं, वो भी मैं आपको आगे दिखा दूंगा। चलिए आगे यहाँ पर देखो लिख रखा है कि वहाँ पर जो ये इमेज देख रहे हो आप अबू धाबी की, तो उसकी जो भतीजी थी वो बोल रहे कि चाचा यहाँ तो बहुत ऊंची ऊंची खिड़कियाँ हैं, खिड़कियाँ खोलकर सही ठंडी ठंडी हवा आती होगी। लेकिन यहाँ पर उसने बोला नहीं बेटा, वहाँ पर खिड़की खोलने का तो कोई सवाल ही नहीं है, बहुत गर्मी होती है, एसी हमेशा चलता रहता है। तो उतनी गर्मी की होने की वजह से ही वहाँ के जो लोग होते हैं, गर्मी की वजह से ही वहाँ के लोग ढीले ढीले सूती कपड़े पहनते हैं और पूरे शरीर और सिर भी ढका रहता है। जैसे कि आप इमेज में देख रहे हो, पूरे समीर सूती कपड़ा जो कुर्ता है वो पहन रखा है और सर भी क्या है, ढका हुआ है। वो इसी कारण से कि वो तेज धूप से क्या हो सके, बच सकें, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी होती है अबू धाबी में। अगर आपसे पूछा जाए तो ध्यान रखिएगा इस पॉइंट को। ओके, लेफ्ट हैंड साइड में देखो कुछ करेंसीज दे रखी है, कुछ करेंसीज हमारी है और कुछ करेंसीज आपकी पुरानी वाली और कुछ आपकी अबू धाबी की करेंसीज देखने को मिल रही है। ओके, नीचे की तरफ आए तो वही हमारे पुराने पाँच के नोट, दस के नोट और सौ के और पाँच सौ का नया नोट यहाँ पर दे रखा है। और नीचे की तरफ जाएँ तो आपको सारी करेंसीज जैसे कि हमारी भी है और कुछ आपकी अलग करेंसीज भी है राइट हैंड साइड में। नीचे की तरफ आओगे तो आपको हर करेंसी यहाँ देखने को मिल जाएगी, चाहे वो डॉलर हो, चाहे वो चाहे आपका चाइना का हो या आपका दिरहम हो, या फिर सारी सारी चीज़ें यहाँ पर दे रखी हैं। Okay, main main important important point जो मैंने आपको हाईलाइटेड बताए हैं, बस आपको वो ध्यान रखने हैं, वहाँ से क्वेश्चंस आपके ज़रूर पूछने के चांसेस बनेंगे। ओके, तो ये थे दोस्तों आज के इंपॉर्टेंट दो चैप्टर। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। और कई दोस्त अभी भी परेशान हैं कि सर जो आपका पीडीएफ है वो कैसे मिलेगा। तो दोस्तों बार-बार बच्चे फ़ोन कर रहे हैं, तो डियर मैं आपको बता दूं, फ़ोन करने से कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि फ़ोन जो है वो टेक्निकल टीम के पास रहता है। व्हाट्सएप करो, व्हाट्सएप पे ज़्यादा फ़ायदा रहेगा आपके लिए। ओके, तो आपको वहाँ पर बता दिया जाएगा कि पीडीएफ कैसे ले सकते हो आप। और साथ ही साथ में टेलीग्राम जो ग्रुप है हमारा, उस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर भी आपको अपडेट्स मिलती रहेंगी। ज्वाइन करने के लिए आप क्या कर सकते हो, आप प्ले स्टोर में जाकर टेलीग्राम ग्रुप को डाउनलोड करो, टेलीग्राम ऐप को, और वहाँ सर्च के ऑप्शन में जाकर सर्च मारो DK gupta, आपको हमारा पहला ही चैनल का लोगो दिख जाएगा अपने चैनल का, उसको जाकर आप ज्वाइन कर लीजिए। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। कोई अपडेट होगी तो वहाँ पर मैं दे देता हूँ, नहीं तो आपके चैनल जब भी हम लाइव आते हैं अपने चैनल पर, वहाँ पर मैं आपको अपडेट देता हूँ, तो वहाँ से आप अपनी क्लास ले सकते हो, कभी आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलता है तो। ओके, और बाकी आपकी EVS की पैडागोजी हो, पीडीएफ हो गया या बाकी कोई पीडीएफ हो गया, तो वो मैंने आपके बनने के लिए दे रखी है, आप वहाँ उनको जैसे ही रेडी हो जाएगा तो मैं आपको बता दूंगा कि कैसे लेनी है। ओके, तो दोस्तों ये थी आज की हमारी पूरी की पूरी वीडियो। अगर आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ में अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि हमें भी मोटिवेशन मिलता रहे और आपको और अच्छी से अच्छी वीडियो देने की हम कोशिश करते रहें। ओके, और साथ ही साथ में अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ में जो बेल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।